नमस्कार। Katha Kahaani Kavya में आपका स्वागत है। आइए हमारे साथ इस साहित्यिक सफर पर। मेरा नाम है मनीषा और हमारी आज की कहानी है मुंशी प्रेमचंद के उपन्यास सेवा सदन का सातवां भाग। पिछले भाग में आपने सुना, विट्ठल दास ने देश सेवा और समाज सेवा को अपने जीवन का ध्येय बनाया हुआ था। उनके इन्हीं गुणों के कारण वह नगर में सर्वसम्मान्य थे। पदम सिंह की चिट्ठी मिलते ही जैसे उन्हें झटका लगा। स्थिति को सुधारने पर विचार करके वह सुमन के मकान पर दाल मंडी पहुंच गए। सुमन को समझाने लगे कि कैसे उसके इस कृत्य ने हिंदू समाज का सिर नीचा कर दिया। सुमन ने अपने तर्क दिए कि कैसे उच्च कुल की कन्या दरिद्र से विवाह करने के बाद समाज में अपमानित महसूस करती थी। वही समाज भोलीबाई के सामने आदरपूर्ण व्यवहार करता, लेकिन अंत में विट्ठल दास के सामने एक शर्त रखकर उसने इस अमर्यादित जीवन को त्यागने का वचन दे दिया। वह शर्त थी पदम सिंह को उससे मिलने के लिए भेजने की। दूसरी तरफ सदन सिंह नियमित रूप से सुमन के मकान पर जाने लगा। सुमन को वह सहज भाव, सरल नवयुवक लगा। उसने अपनी सेविका हिरिया से सदन के बारे में पता भी लगा लिया। कहीं भीतर से इस प्रेम को वह निषिद्ध मानते हुए भी खिंचती चली जाती थी और सदन भी उसकी ओर आकर्षित था। यहाँ तक कि उसने घर वालों से झूठ बोलना और चोरी करने जैसे कुकृत्य भी कर डाले, और ये सब सुमन को तोहफे देने के लिए। अब आगे। बाबू विट्ठल दास अधूरा काम न करते। पदम सिंह की ओर से निराश होकर उन्हें यह चिंता होने लगी कि सुमन बाई के लिए पचास रुपए मासिक का चंदा कैसे करूं। उनकी स्थापित की हुई संस्थाएं चंदों से ही चल रही थी, लेकिन चंदों के वसूल होने में सदैव कठिनाइयों का सामना होता था। विधवाश्रम की इमारत बनाने में हाथ लगाया, लेकिन दो साल से उसकी दीवारें गिरती जाती थीं। उन पर छप्पर डालने के लिए रुपए हाथ ही ना आते थे। फ्री लाइब्रेरी की पुस्तकें दीमकों का आहार बनती जाती थीं। अलमारियां बनाने के लिए द्रव्य का अभाव था, लेकिन इन बाधाओं के होते हुए भी चंदे के सिवाय धन संग्रह का उन्हें और कोई उपाय न सूझा। सेठ बलभद्र दास शहर के प्रधान नेता, ऑनरेरी मजिस्ट्रेट और म्युनिसिपल बोर्ड के चेयरमैन थे। पहले उनकी सेवा में उपस्थित हुए। सेठ जी अपने बंगले में आराम कुर्सी पर लेटे हुए हुक्का पी रहे थे। बहुत ही दुबले पतले गोरे चिट्टे आदमी थे, बड़े रसिक, बड़े शौकीन। वह प्रत्येक काम में बहुत सोच समझकर हाथ डालते थे। विट्ठल दास का प्रस्ताव सुनकर बोले, प्रस्ताव तो बहुत उत्तम है, लेकिन यह बताइए, सुमन को आप रखना कहाँ चाहते हैं? विधवा आश्रम में? आश्रम सारे नगर में बदनाम हो जाएगा और संभव है अन्य विधवाएं भी छोड़ भागें। तो अलग मकान लेकर रख दूंगा। मोहल्ले के नवयुवकों में छुरी चल जाएगी। तो फिर आप ही कोई उपाय बताइए। मेरी सम्मति तो यह है कि आप इस झगड़े में ना पड़ें। जिस स्त्री को लोक निंदा की लाज नहीं, उसे कोई शक्ति नहीं सुधार सकती। यह नियम है कि जब हमारा कोई अंग विकृत हो जाता है तो उसे काट डालते हैं, जिसमें उसका सारा विष समस्त शरीर को नष्ट न कर डाले। समाज में भी उसी नियम का पालन करना चाहिए। मैं देखता हूं कि आप मुझसे सहमत नहीं हैं, लेकिन मेरा जो कुछ विचार था वह मैंने स्पष्ट कर दिया। आश्रम की प्रबंधकारिणी सभा का एक मेंबर मैं भी तो हूं। मैं किसी तरह इस वैश्या को आश्रम में रखने की सलाह न दूंगा। विट्ठल दास ने रोष से कहा, सारांश यह है कि इस काम में आप मुझे कोई सहायता नहीं कर सकते। जब आप जैसे महापुरुषों का यह हाल है तो दूसरों से क्या आशा हो सकती है। मैंने आपका बहुत समय नष्ट किया, इसके लिए क्षमा कीजिएगा। यह कहकर विट्ठल दास उठ खड़े हुए और सेठ चिम्मनलाल की सेवा में पहुंचे। यह सांवले रंग के बेडौल आदमी थे, बहुत ही स्थूल, ढीले ढाले, शरीर में हाड़ की जगह मांस और मांस की जगह वायु भरी हुई थी। उनके विचार भी शरीर ही के समान बेडौल थे। वह ऋषि धर्म सभा के सभापति, रामलीला कमेटी के चेयरमैन और रामलीला परिषद के प्रबंधकर्ता थे। राजनीति को विष भरा सांप समझते थे और समाचार पत्रों को सांप की बांबी। उच्च अधिकारियों से मिलने की धुन थी। अंग्रेजों के समाज में उनका विशेष मान था। वहां उनके सद्गुणों की बड़ी प्रशंसा होती थी। वह उदार न थे न कृपण। इस विषय में चंदे की नामावली उनका मार्ग निश्चय किया करती थी। उनमें एक बड़ा गुण था जो उनकी दुर्बलताओं को छिपाए रहता था। यह थी उनकी विनोदशीलता। विट्ठल दास का प्रस्ताव सुनकर बोले, महाशय आप भी बिल्कुल शुष्क आदमी हैं, आप में जरा भी रस नहीं। मुद्दत के बाद तो दाल मंडी में एक चीज नजर आई, आप भी उसे गायब करने पर तुले हुए हैं। कम से कम अब की रामलीला तो हो जाने दीजिए। राजगद्दी के दिन उसका जलसा होगा, धूम मच जाएगी। आखिर तुर्की ने आकर मंदिर को भ्रष्ट करती हैं, ब्राह्मणी रहे तो क्या बुरा है।
खैर, ये तो दिल लगी हुई, क्षमा कीजिएगा। आपको धन्यवाद है कि ऐसे ऐसे शुभ कार्य आपके हाथों पूरे होते हैं। कहाँ है चंदे की फेहरिस्त? विठलदास ने सिर खुजलाते हुए कहा, अभी तो मैं केवल सेठ बलभद्र दास जी के पास गया था, लेकिन आप जानते ही हैं वह एक बैठकबाज हैं, इधर उधर की बातें करके टाल दिया। अगर बलभद्र दास ने एक लिखा होता तो यहाँ दो में संदेह न था, दो लिखते तो चार का निश्चित था। जब गुण कहीं शून्य हो जाए तो गुणनफल शून्य के सिवाय और क्या हो सकता था, लेकिन बहाना क्या करते। तुरंत एक आश्रय मिल गया। बोले, महाशय मुझे आपसे पूरी सहानुभूति है, लेकिन बलभद्र दास ने कुछ समझकर ही टाला होगा। जब मैं भी दूर तक सोचता हूँ तो इस प्रस्ताव में कुछ राजनीति का रंग दिखाई देता है, जिसमें जरा भी संदेह नहीं। आप चाहें इसे उस दृष्टि से न देखते हों, लेकिन मुझे तो इसमें गुप्त राजनीति भरी हुई साफ नजर आती है। मुसलमानों को यह बात अवश्य बुरी मालूम होगी। वह जाकर अधिकारियों से इसकी शिकायत करेंगे। अधिकारियों को आप जानते ही हैं, आंखें नहीं केवल कान होते हैं, उन्हें तुरंत किसी षड्यंत्र का संदेह हो जाएगा। विठलदास ने झुंझला कर कहा, साफ साफ क्यों नहीं कहते कि मैं कुछ नहीं देना चाहता? आप ऐसा ही समझ लीजिए, मैंने सारी जाति का कोई ठेका थोड़े ही लिया है। विठलदास का मनोरथ यहाँ भी पूरा न हुआ, लेकिन यह उनके लिए कुछ नई बात न थी। ऐसे निराशाजनक अनुभव उन्हें नित्य हुआ करते थे। यहाँ से डॉक्टर श्यामाचरण के पास पहुंचे। डॉक्टर महोदय बड़े समझदार और विद्वान पुरुष थे। शहर के प्रधान राजनीतिक नेता थे। उनकी वकालत खूब चमकी हुई थी। बहुत तोल तोल कर मुंह से शब्द निकालते। उनकी मौन गंभीरता विचारशीलता का द्योतक समझी जाती थी। शांति के भक्त थे, इसीलिए उनके विरोध से न किसी को हानि थी, न उनके योग से किसी को लाभ। सभी तरह के लोग उन्हें अपना मित्र समझते थे, सभी अपना शत्रु। वह अपनी कमिश्नरी की ओर से सूबे की सलाहकारी सभा के सभासद थे। विठलदास की बात सुनकर बोले, तेरे योग्य जो सेवा हो वह मैं करने को तैयार हूँ, लेकिन उद्योग यह होना चाहिए कि उनको प्रथाओं का सुधार किया जाए जिनके कारण ऐसी समस्याएं उपस्थित होती हैं। इस समय आप एक की रक्षा कर ही लेंगे, तो इससे क्या होगा? यहाँ तो नित्य ही ऐसी दुर्घटनाएं होती रहती हैं। मूल कारणों का सुधार होना चाहिए। कहिए तो काउंसिल में कोई प्रश्न करूं? विठलदास उछल कर बोले, जी हाँ, यह तो बहुत उत्तम होगा। डॉक्टर साहब ने तुरंत प्रश्नों की एक माला तैयार की।
क्या गवर्नमेंट बता सकती है कि गत वर्ष वैश्याओं की संख्या कितनी बढ़ी? क्या गवर्नमेंट ने इस बात का पता लगाया कि इस वृद्धि के क्या कारण हैं और गवर्नमेंट उसे रोकने के लिए क्या उपाय करना चाहती है? ये कारण कहाँ तक मनोविकारों से संबंध रखते हैं, कहाँ तक आर्थिक स्थिति से और कहाँ तक सामाजिक कुप्रथाओं से? इसके बाद डॉक्टर साहब अपने मुवक्किलों से बातचीत करने लगे। विट्ठल दास आधे घंटे तक बैठे रहे। अंत में अधीर होकर बोले, तो मुझे क्या आज्ञा होती है? आप इत्मीनान रखें। अब की काउंसिल की बैठक में गवर्नमेंट का ध्यान इस ओर अवश्य आकर्षित करूंगा। विट्ठल दास के जी में आया कि डॉक्टर साहब को आड़े हाथों लूं, किंतु कुछ सोचकर चुप रह गए। फिर किसी बड़े आदमी के पास जाने का साहस न हुआ, लेकिन उस कर्मवीर ने उद्योग से मुंह नहीं मोड़ा। नित्य किसी सज्जन के पास जाते और उससे सहायता की याचना करते। यह उद्योग सर्वथा निष्फल तो नहीं हुआ। उन्हें कई सौ रुपए के वचन और कई सौ रुपए नकद मिल गए, लेकिन तीस रुपए मासिक की जो कमी थी वह इतने धन से क्या पूरी होती? तीन महीने की दौड़ धूप के बाद वह बड़ी मुश्किल से दस रुपए मासिक का प्रबंध करने में सफल हो सके। अंत में जब उन्हें कोई अधिक सहायता की आशा न रही तो वह एक दिन प्रातःकाल सुमन बाई के पास गए। वह इन्हें देखते ही कुछ अनमन सी होकर बोली, कहिए महाशय, कैसे कृपा की? तुम्हें अपना वचन याद है? इतने दिनों की बात अगर मुझे भूल जाएं तो मेरा दोष नहीं। मैंने तो बहुत चाहा कि शीघ्र ही प्रबंध हो जाए, लेकिन ऐसी जाति से पाला पड़ा है जिसमें जातीयता का सर्वथा लोप हो गया है। इस पर मेरा उद्योग बिल्कुल व्यर्थ नहीं हुआ। मैंने तीस रुपये मासिक का प्रबंध कर लिया है और आशा है और जो कसर है वह भी पूरी हो जाएगी। अब तुमसे यही प्रार्थना है कि इसे स्वीकार करो और आज ही इस नरक कुंड को छोड़ दो। शर्मा जी को आप नहीं ला सके क्या? वह किसी तरह आने पर राजी न हुए। इस तीस रुपए में बीस रुपए मासिक का वचन उन्हीं ने दिया है। सुमन ने विस्मित होकर कहा, अच्छा, वह तो बड़े उदार निकले। सेठों से भी कुछ मदद मिली? सेठों की बात ना पूछो। चिम्मन लाल रामलीला के लिए हजार दो हजार रुपए खुशी से दे देंगे। बलभद्र दास से अफसरों की बधाई के लिए इससे भी अधिक मिल सकता है। लेकिन इस विषय में उन्होंने कोरा जवाब दिया।
सुमन इस समय सदन के प्रेम जाल में फंसी हुई थी। प्रेम का आनंद उसे कभी प्राप्त नहीं हुआ था। इस दुर्लभ रत्न को पाकर वह उसे हाथ से नहीं जाने देना चाहती थी। यद्यपि वह जानती थी कि इस प्रेम का परिणाम वियोग के सिवाय और कुछ नहीं हो सकता, लेकिन उसका मन कहता था कि जब तक वह आनंद मिलता है तब तक उसे क्यों न भोगूं। आगे चलकर न जाने क्या होगा, जीवन की नाव न जाने किस किस भंवर में पड़ेगी, न जाने कहाँ कहाँ भटकेगी। भावी चिंताओं को वह अपने पास न आने देती थी, क्योंकि उधर भयंकर अंधकार के सिवाय और कुछ न सोचता था। अतएव जीवन के सुधार का उत्साह, जिसके वशीभूत होकर उसने विट्ठल दास से वह प्रस्ताव किए थे, क्षीण हो गया। इस समय अगर विट्ठल दास सौ रुपये मासिक का लोभ दिखाते तो भी वह खुश न होती, किंतु एक बार जो बात खुद उठाई थी उससे फिरते हुए शर्म आती थी। बोली, मैं इसका जवाब आपको कल दूंगी, अभी कुछ सोच लेने दीजिए। इसमें क्या सोचना समझना है? कुछ नहीं, लेकिन कल ही पर रखिए। रात के दस बज गए थे। शरद ऋतु की सुनहरी चांदनी छिटकी हुई थी। सुमन खिड़की से नील वर्ण आकाश की ओर ताक रही थी, जैसे चांदनी के प्रकाश में तारागण की ज्योति मलिन पड़ गई थी। उसी प्रकार उसके हृदय में चंद्र रूपी सुविचार ने विचार रूपी तारागण को ज्योतिहीन कर दिया था। सुमन के सामने एक कठिन समस्या उपस्थित थी। विट्ठलदास को क्या उत्तर दूं? आज प्रातःकाल उसने कल जवाब देने का बहाना करके विट्ठलदास को टाला था, लेकिन दिन भर के सोच विचार ने उसके विचारों में कुछ संशोधन कर दिया था। सुमन को यद्यपि यहाँ भोग विलास के सभी सामान प्राप्त थे, लेकिन बहुधा उसे ऐसे मनुष्यों की आवभगत करनी पड़ती थी जिनकी सूरत से उसे घृणा होती थी, जिनकी बातों को सुनकर उसका जी मिचलाने लगता था। अभी उसके मन में उत्तम भावों का सर्वथा लोप नहीं हुआ था। वह उस अधोगति को नहीं पहुंची थी जहां दुर्व्यसन हृदय के समस्त भावों को नष्ट कर देता है। इसमें संदेह नहीं कि वह विलास की सामग्रियों पर जान देती थी, लेकिन इन सामग्रियों की प्राप्ति के लिए जिस बेहयाई की जरूरत थी वह उसके लिए असह्य थी, और कभी-कभी एकांत में वह अपनी वर्तमान दशा की पूर्वावस्था से तुलना किया करती थी। वह अपनी पड़ोसिनों के सामने अपनी कुलीनता पर गर्व कर सकती थी, अपनी धार्मिकता और भक्ति भाव का रौब जमा सकती थी। किसी के सम्मुख उसका सिर नीचा नहीं होता था, लेकिन यहाँ उसके सगर्व हृदय को पग पग पर लज्जा से मुंह छिपाना पड़ता था। उसे ज्ञात होता था कि मैं किसी कुल्टा के सामने भी सिर उठाने योग्य नहीं हूं।
जो निरादर और अपमान उसे उस समय सहने पड़ते थे, उनकी अपेक्षा यहाँ की प्रेम वार्ता और आँखों की सनकियाँ अधिक दुखजनक प्रतीत होती थीं और उसके भावपूर्ण हृदय पर कुठाराघात कर देती थीं। तब उसका व्यथित हृदय पदम सिंह पर दांत पीस कर रह जाता था। यदि उस निर्दयी आदमी ने अपनी बदनामी के भय से मेरी अवहेलना न की होती तो मुझे इस पाप कुंड में कूदने का साहस न होता। अगर वह मुझे चार दिन भी पड़ा रहने देते तो कदाचित मैं अपने घर लौट जाती, अथवा वह गजाधर ही मुझे मना ले जाते। फिर उसी प्रकार लड़ झगड़ कर जीवन के दिन कटने लगते। इसीलिए उसने विट्ठल दास से पदम सिंह को अपने साथ लाने की शर्त की थी। लेकिन आज जब विट्ठल दास से उसे ज्ञात हुआ कि शर्मा जी मुझे उबारने के लिए कितने उत्सुक हो रहे हैं और कितनी उदारता के साथ मेरी सहायता करने पर तैयार हैं, तो उनके प्रति घृणा के स्थान पर उसके मन में श्रद्धा उत्पन्न हुई। वह बड़े सज्जन पुरुष हैं। मैं खामखा अपने दुराचार का दोष उनके सिर रखती हूँ। उन्होंने मुझ पर दया की है। मैं जाकर उनके पैरों पर गिर पड़ूँगी और कहूँगी कि आपने इस अभागिन का उपकार किया है, उसका बदला आपको ईश्वर देंगे। यह कंगन भी लौटा दूँ जिसमें उन्हें संतोष हो जाए कि जिस आत्मा की मैंने रक्षा की है वह सर्वथा उसके अयोग्य नहीं है। बस वहाँ से आकर इस पाप के माया जाल से निकल भागूं। लेकिन सदन को कैसे बुलाऊँगी? अपने मन की इस चंचलता पर वह झुंझला पड़ी। क्या उस पापमय प्रेम के लिए जीवन सुधारक इस दुर्लभ अवसर को हाथ से जाने दूँ? चार दिन की चांदनी के लिए सदैव पाप के अंधकार में पड़ी रहूँ? अपने हाथ से एक सरल हृदय युवक का जीवन नष्ट करूँ? जिस सज्जन पुरुष ने मेरे साथ वह सद्व्यवहार किया है, उन्हीं के साथ यह छल, यह कपट? नहीं, मैं इस दूषित प्रेम को हृदय से निकाल दूँगी, सदन को भूल जाऊँगी। उससे कहूँगी, तुम भी मुझे इस माया जाल से निकलने दो। आह, मुझे कैसा धोखा हुआ! यह स्थान दूर से कितना सुहावना, कितना मनोरम, कितना सुखमय दिखाई देता था। मैंने इसे फूलों का बाग समझा, लेकिन है क्या? एक भयंकर वन, मांसाहारी पशुओं और विषैले कीड़ों से भरा हुआ। यह नदी दूर से चाँद की चादर से बिछी हुई कैसी भली मालूम होती थी, पर अंदर क्या मिलता है? बड़े बड़े विकराल जल जंतुओं का क्रीड़ा स्थल। सुमन इसी प्रकार विचार सागर में मगन थी। उसे यह उत्कंठा हो रही थी कि किसी तरह सवेरा हो जाए और विट्ठल दास आ जाए, किसी तरह यहाँ से निकल भागूं। आधी रात बीत गई और उसे नींद न आई। धीरे धीरे उसे शंका होने लगी कि कहीं सवेरे विट्ठल दास न आए तो क्या होगा? क्या मुझे फिर यहाँ प्रातःकाल से संध्या तक मरीसियों और धाड़ियों की चापलूसियाँ सुननी पड़ेंगी? फिर पाप रजो लिप्त पुतलियों का आदर सम्मान करना पड़ेगा?
सुमन को यहाँ रहते हुए अभी छह मास भी पूरे नहीं हुए थे, लेकिन इतने ही दिनों में उसे यहाँ का पूरा अनुभव हो गया। उसके यहाँ सारे दिन मरीसियों का जमघट रहता था। वह अपने दुराचार, छल और क्षुद्रता की कथाएँ बड़े गर्व से कहते। उनमें कोई चतुर गिरहकट था, कोई धूर्त ताश खेलने वाला, कोई टपके की विद्या में निपुण, कोई दीवार फांदने के फन का उस्ताद, और सब के सब अपने दुस्साहस और दुर्बलता पर फूले हुए। पड़ोस की रमणियाँ भी नित्य आती थीं। रंगी, बनी ठनी दीपक के समान जगमगाती हुई, किंतु यह स्वर्ण पात्र थे, हलाहल से भरे हुए पात्र। उनमें कितना छिछोरापन था, कितना छल, कितनी कुवासना। वह अपनी निर्लजता और कुकर्मों के वृतांत कितने मज़े ले लेकर कहती, उनमें लज्जा का अंश भी न रहा था। सदैव ठगने की, छलने की धुन, मन सदैव पाप तृष्णा में लिप्त। शहर में जो सच्चरित्र थे उन्हें यहाँ खूब गालियाँ दी जाती थी, उनकी खूब हँसी उड़ाई जाती थी, बुद्धू, गौखा आदि की पदवियाँ दी जाती थी। दिन भर सारे शहर की चोरी और डाके, हत्या और व्यभिचार, गर्भपात और विश्वासघात की घटनाओं की चर्चा रहती। यहाँ का आदर और प्रेम अब अपने यथार्थ रूप में दिखाई देता था। यह प्रेम नहीं था, आदर नहीं था, केवल कामलिप्सा थी। अब तक सुमन धैर्य के साथ वह सारी विपत्तियाँ झेलती थी। उसने समझ लिया था कि जब इसी नरक कुंड में जीवन व्यतीत करना है तो इन बातों से कहाँ तक भागूं। नरक में पड़कर नारकीय धर्म का पालन करना अनिवार्य था। पहली बार विठ्ठलदास जब उसके पास आए थे तो उसने मन में उनकी उपेक्षा की थी। उस समय तक उसे यहाँ के रंग ढंग का ज्ञान न था, लेकिन आज मुक्ति का द्वार सामने खुला देखकर इस कारागार में उसे क्षण भर भी ठहरना असह्य हो रहा था। जिस तरह अवसर पाकर आदमी की पाप चेष्टा जागृत हो जाती है, उसी प्रकार अवसर पाकर उसकी धर्म चेष्टा भी जागृत हो जाती है। रात के तीन बजे थे। सुमन अभी करवटें बदल रही थी। उसका मन बलात् सदन की ओर खिंचता था। ज्यों-ज्यों प्रभात निकट आता था उसकी व्यग्रता बढ़ती जाती थी। वह अपने मन को समझा रही थी, तो इस प्रेम पर फूला हुआ है? क्या तुझे मालूम नहीं है कि इसका आधार केवल रंग रूप है? यह प्रेम नहीं, प्रेम की लालसा है। यहाँ कोई सच्चा प्रेम करने नहीं आता। जिस भांति मंदिर में कोई सच्ची उपासना करने नहीं जाता, उसी प्रकार इस मंडी में कोई प्रेम का सौदा करने नहीं आता। सब लोग केवल मन बहलाने के लिए आते हैं। इस प्रेम के भ्रम में मत पड़। अरुणोदय के समय सुमन को नींद आ गई।
शाम हो गई। सुमन ने दिन भर विट्ठल दास की राह देखी, लेकिन वह अब तक नहीं आए। सुमन के मन में जो नाना प्रकार की शंकाएँ उठ रही थी, वह पुष्ट हो गई। विट्ठल दास अब नहीं आएँगे। अवश्य कोई विघ्न पड़ी, या तो वह किसी दूसरे काम में फंस गए या जिन लोगों ने सहायता का वचन दिया था पलट गए। मगर कुछ भी हो, एक बार विट्ठल दास को यहाँ आना चाहिए था। मुझे मालूम तो हो जाता कि निश्चय क्या हुआ। अगर कोई मेरी सहायता नहीं करता, ना करे, मैं अपनी मदद आप कर लूंगी। केवल एक सज्जन पुरुष की आड़ चाहिए। क्या विट्ठल दास से इतना भी नहीं होगा? चलूं, उनसे मिलूं और कह दूं कि मुझे आर्थिक सहायता की इच्छा नहीं है। आप इसके लिए हैरान ना हो, केवल मेरे रहने का प्रबंध कर दें और मुझे कोई काम बता दें जिससे मुझे सूखी रोटियां मिल जाया करें। मैं और कुछ नहीं चाहती, लेकिन मालूम नहीं वह कहाँ रहते हैं। बेपते ठिकाने कहाँ कहाँ भटकती फिरूंगी। चलूं बाग की तरफ, लोग वहां हवा खाने आया करते हैं, संभव है उनसे भेंट हो जाए। शर्मा जी नित्य उधर ही घूमने जाया करते थे, संभव है उन्हीं से भेंट हो जाए। उन्हें यह कंगन दे दूंगी और इसी बहाने से इस विषय में भी कुछ बातचीत कर लूंगी। यह निश्चय करके सुमन ने एक किराए की बग्घी मंगवाई और अकेले सैर को निकली। दोनों खिड़कियां बंद कर दीं, लेकिन झंझरियों से झांकती जाती थी। छावनी की तरफ दूर तक इधर उधर ताकती चली गई, लेकिन दोनों आदमियों में से कोई भी न दिखाई पड़ा। वह कोचवान को क्वींस पार्क की तरफ चलने के लिए कहना ही चाहती थी कि सदन घोड़े को दौड़ाता आता दिखाई दिया। सुमन का हृदय उछलने लगा। ऐसा जान पड़ा मानो इसे बरसों के बाद देखा है। स्थान के बदलने से कदाचित प्रेम में नया उत्साह आ जाता है। उसका जी चाहा कि उसे आवाज दे, लेकिन जब्त कर गई। जब तक आंखों से ओझल ना हुआ उसे सतृष्ण प्रेम दृष्टि से देखती रही। सदन के सर्वांगपूर्ण सौंदर्य पर वह कभी इतनी मुग्ध न हुई थी। बग्घी क्वींस पार्क की ओर चली। यह पार्क शहर से दूर था, बहुत कम लोग इधर आते थे, लेकिन पदम सिंह का एकांत प्रेम उन्हें यहाँ खींच लाता था। यहाँ विस्तृत मैदान में एक तकिएदार बेंच पर बैठे हुए वह घंटों विचार में मगन रहते। ज्यों ही बग्घी फाटक के भीतर आई, सुमन को शर्मा जी मैदान में अकेले बैठे दिखाई दिए। सुमन का हृदय दीपशिखा की भांति थरथराने लगा। भय की इस दशा का ज्ञान पहले होता तो वह यहाँ तक आ ही न सकती, लेकिन इतनी दूर आकर और शर्मा जी को सामने बैठे देखकर निष्काम लौट जाना मूर्खता थी। उसने जरा दूरी पर बग्घी रोक दी और गाड़ी से उतरकर शर्मा जी की ओर चली, उसी प्रकार जैसे शब्द वायु के प्रतिकूल चलता है।
शर्मा जी कौतूहल से बग्घी देख रहे थे। उन्होंने सुमन को पहचाना नहीं। आश्चर्य हो रहा था कि यह कौन महिला इधर चली आती है। विचार किया कि कोई ईसाई लेडी होगी, लेकिन जब सुमन समीप आ गई तो उन्होंने उसे पहचाना। एक बार उसकी ओर दबी आंखों से देखा, फिर जैसे हाथ पांव फूल गए हों। जब सुमन सिर झुकाए हुए उनके सामने आकर खड़ी हो गई तो वह झेपे हुए दीनतापूर्ण नेत्रों से इधर उधर देखने लगे, मानो छिपने के लिए कोई बिल ढूंढ रहे हों। तब अकस्मात वह लपक कर उठे और पीछे की ओर फिर कर वेग के साथ चलने लगे। सुमन पर जैसे वज्रपात हो गया। वह क्या आशा मन में लेकर आई थी और क्या आंखों से देख रही है। प्रभु, ये मुझे इतना नीच और अधम समझते हैं कि मेरी परछाई से भी भागते हैं। वह श्रद्धा जो उसके हृदय में शर्मा जी के प्रति उत्पन्न हो गई थी, क्षण मात्र में लुप्त हो गई। बोली, मैं आज आपसे कुछ कहने आई हूँ, जरा ठहरिए, मुझ पर इतनी कृपा कीजिए। शर्मा जी ने और भी कदम बढ़ाया जैसे कोई भूत से भागे। सुमन से यह अपमान न सहा गया। तीव्र स्वर में बोली, मैं आपसे कुछ मांगने नहीं आई हूं कि आप इतना डर रहे हैं। मैं आपको केवल यह कंगन देने आई हूं। यह लीजिए, अब मैं आप ही चली जाती हूं। यह कहकर उसने कंगन निकालकर शर्मा जी की तरफ फेंका। सुमन बग्घी की तरफ कई कदम जा चुकी थी। शर्मा जी उसके निकट आकर बोले, तुम्हें यह कंगन कहाँ मिला? अगर मैं आपकी बात ना सुनूं और मुंह फेर कर चली जाऊं तो आपको बुरा ना मानना चाहिए। सुमन बाई, मुझे लज्जित ना करो। मैं तुम्हारे सामने मुंह दिखाने योग्य नहीं हूं। क्यों? मुझे बार बार यह वेदना होती है कि अगर उस अवसर पर मैंने तुम्हें घर से जाने के लिए न कहा होता तो यह नौबत न आती। तो इसके लिए आपको लज्जित होने की क्या आवश्यकता है? आपने घर से निकालकर मुझ पर बड़ी कृपा की, मेरा जीवन सुधार दिया। शर्मा जी इस ताने से तिलमिला उठे, बोले, अगर यह कृपा है तो गजाधर पांडे और विट्ठल दास की है। मैं ऐसी कृपा का श्रेय नहीं चाहता। आप नेकी कर और दरिया में डाल वाली कहावत पर चलें, पर मैं मैं तो मन में आपका एहसान मानती हूँ। शर्मा जी, मेरा मुंह न खुलवाइए, मन की बात मन में ही रहने दीजिए। लेकिन आप जैसे सहृदय आदमी से मुझे ऐसी निर्दयता की आशा न थी। आप चाहे समझते हों कि आदर और सम्मान की भूख बड़े आदमियों ही को होती है, किंतु दीन दशा वाले प्राणियों को इसकी भूख और भी अधिक होती है, क्योंकि उनके पास इसके प्राप्त करने का कोई साधन नहीं होता।
वे इसके लिए चोरी, छल, कपट सब कुछ कर बैठते हैं। आदर में वह संतोष है जो धन और भोग विलास में भी नहीं है। मेरे में नित्य यही चिंता रहती थी कि यह आदर कैसे मिले। इसका उत्तर मुझे कितनी ही बार मिला, लेकिन आपके होली वाले जलसे के दिन जो उत्तर मिला, उसने भ्रम दूर कर दिया। मुझे आदर और सम्मान का मार्ग दिखा दिया। यदि मैं उस जलसे में न आती तो आज मैं अपने झोपड़े में संतुष्ट होती। आपको मैं बहुत सच्चरित्र पुरुष समझती थी, इसीलिए आपकी रसिकता का मुझ पर और भी प्रभाव पड़ा। भोली बाई आपके सामने गर्व से बैठी हुई थी, आप उसके सामने आदर और भक्ति की मूर्ति बने हुए थे। आपके मित्र वृंद उसके इशारों पर कठपुतली की भांति नाचते थे। एक सरल हृदय आदर की अभिलाषणी स्त्री पर इस दृश्य का जो फल हो सकता था, वही मुझ पर हुआ। पर अब उन बातों का जिक्र ही क्या। जो होना था वह हुआ। आपको क्यों दोष दूं? यह सब मेरा अपराध था। मैं सुमन और कुछ कहना चाहती थी, लेकिन शर्मा जी ने, जो इस कथा को बड़े गंभीर भाव से सुन रहे थे, बात काट दी और पूछा, सुमन, ये बातें तुम मुझे लज्जित करने के लिए कह रही हो या सच्ची हैं? कह तो मैं आपको लज्जित करने के लिए ही रही हूँ, लेकिन बातें सच्ची हैं। इन बातों को मैंने बहुत दिन हुए भुला दिया था, लेकिन इस समय आपने मेरी परछाई से भी दूर रहने की चेष्टा करके वे सब बातें याद दिला दी। लेकिन अब मुझे स्वयं पछतावा हो रहा है। मुझे क्षमा कीजिए। शर्मा जी ने सिर न उठाया, फिर विचार में डूब गए। सुमन उन्हें धन्यवाद देने आई थी, लेकिन बातों का क्रम कुछ ऐसा बिगड़ा कि उसे इसका अवसर ही न मिला, और अब इतनी अप्रिय बातों के बाद उसे अनुग्रह और कृपा की चर्चा असंगत जान पड़ी। वह अपनी बग्घी की ओर चली। एकाएक शर्मा जी ने पूछा, और कंगन? यह मुझे कल सर्राफे में दिखाई दिया। मैंने बहू जी के हाथों में इसे देखा था, पहचान गई, तुरंत वहां से उठा लाई। कितना देना पड़ा? कुछ नहीं, उल्टे सर्राफ पर और धौंस जमाई। सर्राफ का नाम बता सकती हो? नहीं, वचन दे आई हूं। यह कहकर सुमन चली गई। शर्मा जी कुछ देर तक तो बैठे रहे, फिर बेंच पर लेट गए। सुमन का एक एक शब्द उनके कानों में गूंज रहा था। वह ऐसे चिंतामग्न हो रहे थे जैसे उनके सामने कोई आकर खड़ा हो जाता तो भी उन्हें खबर न होती। उनके विचारों ने उन्हें स्तंभित कर दिया था। ऐसा मालूम होता था मानो उनके मर्म स्थल पर कड़ी चोट लग गई है। शरीर में एक शिथिलता सी प्रतीत होती थी। वह एक भावुक आदमी थे। सुभद्रा अगर कभी हंसी में भी कोई चुभती हुई बात कह देती तो कई दिनों तक वह उसके हृदय को मथती रहती थी।
उन्हें अपने व्यवहार पर, आचार विचार पर, अपने कर्तव्य पालन पर अभिमान था। आज वह अभिमान चूर चूर हो गया। जिस अपराध को उन्होंने पहले गजाधर और विठल दास के सिर मढ़कर अपने को संतुष्ट किया था, वही आज सौ गुने बोझ के साथ उनके सिर पर लद गया। सिर हिलाने की भी जगह न थी। वह इस अपराध से दबे जाते थे। विचार तीव्र होकर मूर्तिमान हो जाता है। कहीं बहुत दूर से उनके कान में आवाज़ आई। वह जलसा ना होता तो आज मैं अपने झोपड़े में मगन होती। इतने में हवा चली, पत्तियाँ हिलने लगी, मानो वृक्ष अपने काले भयंकर सिरों को हिला हिला कर कहते थे, सुमन की यह दुर्गति तुमने की है। शर्मा जी घबरा कर उठे। देर हो गई थी। सामने गिरजाघर का ऊँचा शिखर था, उसमें घंटा बज रहा था। घंटे की सुरीली ध्वनि कह रही थी, सुमन की यह दुर्गति तुमने की। शर्मा जी ने बलपूर्वक विचारों को समेट कर आगे कदम बढ़ाया। आकाश पर दृष्टि पड़ी। काले पटल पर उज्जवल दिव्य अक्षरों में लिखा हुआ था, सुमन की यह दुर्गति तुमने की। जैसे किसी चटैल मैदान में सामने से उमड़ी हुई काली घटाओं को देखकर मुसाफिर दूर के अकेले वृक्ष की ओर सवेग चलता है, उसी प्रकार शर्मा जी लंबे लंबे पग धरते हुए उस पार्क से आबादी की तरफ़ चले, किंतु विचार चित्र को कहाँ छोड़ते। सुमन उनके पीछे पीछे आती थी, कभी सामने आकर रास्ता रोक लेती और कहती, मेरी यह दुर्गति तुमने की है। कभी इस तरफ़ से, कभी उस तरफ़ से निकल आती और यही शब्द दोहराती। शर्मा जी ने बड़ी कठिनाई से उतना रास्ता तय किया, घर आए और कमरे में मुँह ढांप कर पड़े रहे। सुभद्रा ने भोजन करने के लिए आग्रह किया तो उसे सिर दर्द का बहाना करके टाला। सारी रात सुमन उनके हृदय में बैठी हुई उन्हें कोसती रही। तुम विद्वान बनते हो, तुमको अपने बुद्धि विवेक पर घमंड है, लेकिन तुम फूस के झोपड़ों के पास बारूद की हवाई फुलझड़ियाँ छोड़ते हो। अगर तुम अपना धन फूंकना चाहते हो तो जाकर मैदान में फूंको, गरीब दुखियों का घर क्यों जलाते हो? प्रातःकाल शर्मा जी विठलदास के घर जा पहुँचे। सुभद्रा को संध्या के समय कंगन की याद आई। लपकी हुई स्नान घर में गई। उसे खूब याद था कि उसने यहीं ताक पर रख दिया था, लेकिन उसका वहाँ पता न था। इस पर वह घबराई। अपने कमरे के प्रत्येक ताक और अलमारी को देखा। रसोई के कमरे में चारों ओर ढूंढा। घबराहट और भी बढ़ी। फिर तो उसने एक एक संदूक, एक एक कोना छान मारा, मानो कोई सुई ढूंढ रही हो, लेकिन कुछ पता न चला। मेहरी से पूछा तो उसने बेटे की कसम खाकर कहा, मैं नहीं जानती। जीतन को बुलाकर पूछा, वह बोला, मालकिन बुढ़ापे में यह दाग मत लगाओ। सारी उम्र भले भले आदमियों की चाकरी में ही कटी है, लेकिन कभी नीयत नहीं बिगाड़ी। अब कितने दिन जीना है कि नीयत बद करूँ?
सुभद्रा हताश हो गई, अब किससे पूछे? जी न माना। फिर संदूक, कपड़ों की गठरियाँ आदि खोल खोल कर देखी। आटे दाल की हांडियाँ भी न छोड़ी। पानी के मटकों में हाथ डाल डाल कर टटोला, अंत में निराश होकर चारपाई पर लेट गई। उसने सदन को स्नान गृह में जाते देखा था। शंका हुई कि उसी ने हँसी में छिपा कर रखा हो, लेकिन उससे पूछने की हिम्मत ना पड़ी। सोचा, शर्मा जी घूम कर खाना खाने आए तो उनसे कहूँगी। जो ही शर्मा जी घर में आए, सुभद्रा ने उनसे रिपोर्ट की। शर्मा जी ने कहा, अच्छी तरह देखो, घर में ही होगा, ले कौन जाएगा? घर की एक एक अंगुल ज़मीन छान डाली। नौकर से पूछो, सबसे पूछा, दोनों कसम खाते हैं। मुझे खूब याद है मैंने उसे नहाने के कमरे में ताक पर रख दिया था। तो क्या उसके पर लगे थे जो आप ही आप उड़ गया? नौकरों पर तो मेरा संदेह नहीं है, तो दूसरा कौन ले जाएगा? कहो तो सदन से पूछूँ? मैंने उसे कमरे में जाते देखा था, शायद दिल्लगी के लिए छिपा रखा हो। तुम्हारी भी क्या समझ है, उसने छिपाया होता तो कह न देता। तो पूछने में हर्ज ही क्या है? सोचता हो कि खूब हैरान करके बताऊँगा। हर्ज क्यों नहीं है? कहीं उसने ना देखा हो तो समझेगा मुझे चोरी लगाती हैं। उस कमरे में तो वह गया था, मैंने अपनी आँखों से देखा। तो क्या वहाँ तुम्हारा कंगन उठाने गया था? बेबात की बात करती हो, उससे भूल कर भी मत पूछना। एक तो वह ले ही नहीं गया होगा और ले भी गया होगा तो आज नहीं कल दे देगा, जल्दी क्या है? तुम्हारे जैसा दिल कहाँ से लाऊं, ढांढस तो हो ही जाएगा। चाहे जो कुछ हो उससे कदापि न पूछना। उस समय तो चुप हो गई सुभद्रा, लेकिन जब रात को चाचा भतीजे भोजन करने बैठे तो उसे न रहा गया। सदन से बोली, लाला मेरा कंगन नहीं मिलता, छिपा रखा हो तो दे दो, क्यों हैरान करते हो? सदन के मुख का रंग उड़ गया और कलेजा कांपने लगा। चोरी करके सीना चोरी करने का ढंग न जानता था। उसके मुँह में कौर था, उसे चबाना भूल गया। इस प्रकार मौन हो गया कि मानो कुछ सुना ही नहीं। शर्मा जी ने सुभद्रा की ओर ऐसे आग्नेय नेत्रों से देखा कि उसका रक्त सूख गया। फिर जबान खोलने का साहस न हुआ। फिर सदन ने शीघ्रतापूर्वक दो चार ग्रास खाए और चौके से उठ गया। शर्मा जी बोले, यह तुम्हारी क्या आदत है कि मैं जिस काम को मना करता हूँ वह अदबद के करती हो। तुमने उसकी सूरत नहीं देखी? वह ले गया है। अगर झूठ निकल जाए तो जो चोर की सजा वह मेरी।
यह सामुद्रिक विद्या कब से सीखी? उसकी सूरत से साफ मालूम होता था। अच्छा मान लिया वही ले गया हो तो कंगन की क्या हस्ती है? मेरा तो यह शरीर ही उसी का पाला है। अगर वह मेरी जान मांगे तो मैं दे दूं, मेरा सब कुछ उसका है। वह चाहे मांग कर ले जाए चाहे उठा ले जाए। सुभद्रा चिढ़कर बोली, तो तुमने गुलामी लिखाई है, गुलामी करो। मेरी चीज कोई उठा ले जाएगा तो मुझसे चुप ना रहा जाएगा। दूसरे दिन संध्या को जब शर्मा जी सैर करके लौटे तो सुभद्रा उन्हें भोजन करने के लिए बुलाने गई। उन्होंने कंगन उसके सामने फेंक दिया। सुभद्रा ने आश्चर्य से दौड़कर उठा लिया और पहचान कर बोली, मैंने कहा था कि उन्होंने छिपा कर रखा होगा, वही बात निकली ना? फिर वही बेसिर पैर की बातें करती हो। इसे मैंने बाजार में एक सर्राफे की दुकान पर पाया है। तुमने सदन पर संदेह करके उसे भी दुख पहुंचाया और अपने आप को भी कलुषित किया। हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। आपको अभी तक ये कहानी कैसी लगी हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं। आपके कमेंट्स और लाइक हमें प्रोत्साहित करते हैं और इससे चैनल की भी मदद होती है। अपने दोस्तों और परिवार के साथ कहानियाँ शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। इससे हमारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलेंगे। जल्दी ही मिलते हैं कहानी के अगले भाग के साथ।